Hello everyone. So today in this video we are going to discuss about the cap combination of capacitors. Okay, देखो जैसे हमने पढ़ा है कि जो रेजिस्टेंसेस होते हैं, मान लो, अ, किसी कॉम्बिनेशन में दो रेजिस्टेंसेस हैं या थ्री रेजिस्टेंसेस हैं या एन नंबर ऑफ रेजिस्टेंसेस हैं, तो उनको हम दो तरह से कंबाइन कर सकते हैं। पहला कॉम्बिनेशन होता है सीरीज कॉम्बिनेशन और दूसरा होता है parallel combination. In same way जो capacitors होते हैं, कैपेसिटर को भी हम दो तरह से कंबाइन कर सकते हैं, ठीक है। एक होता है सीरीज कॉम्बिनेशन और दूसरा होगा पैरेलल कॉम्बिनेशन। तो सबसे पहले देखते हैं सीरीज कॉम्बिनेशन क्या होता है। सीरीज कॉम्बिनेशन, देखो यहाँ पर सीरीज कॉम्बिनेशन में जितने भी capacitors होंगे उन कैपेसिटर को ऐसे एंड टू एंड हम कंबाइन करते हैं। सपोज कर लो कि यहाँ पे थ्री capacitors हमने ले लिया, जिसमें पहले का Capacitance C one है, दूसरे का सी टू, तीसरे का सी थ्री। ऐसे हमने कुछ capacitors ले लिए हैं। <clears throat> ये रहा है हमारे capacitors, तीनों के कैपेसिटेंसेस जो है डिफरेंट डिफरेंट हमने लिया है। इसको जब हम सीरीज कॉम्बिनेशन में रखेंगे तो हम जानते हैं कि सीरीज कॉम्बिनेशन में करंट की वैल्यू कांस्टेंट होती है और पोटेंशियल की वैल्यू सभी के लिए डिफरेंट हो जाएगी, ठीक है। तो इसमें हम सपोज कर लो we one potential flow कर रहा है, इस, इसमें we to और इसमें वी थ्री पोटेंशियल फ्लो कर रहा है। और हम जानते हैं करंट की अगर बात करें तो करंट किससे संबंध रखता है, चार्ज से। तो कह सकते हो कि अगर करंट कांस्टेंट होगा मीन्स इसमें फ्लो ऑफ चार्ज भी क्या होगा, कांस्टेंट होगा। यानी कि इसमें अगर Q amount of charge store होगा तो यहाँ पर भी Q होगा, यहाँ पर भी Q होगा, तो सभी में चार्ज की वैल्यू कांस्टेंट होगी। यानी कि इतना ध्यान रखना है आपको कि जब भी हम दो या दो से अधिक capacitors को आपस में कंबाइन करेंगे तो उस कंडीशन में चार्ज की वैल्यू कांस्टेंट होगी इन सीरीज कॉम्बिनेशन, और पैरेलल कॉम्बिनेशन में पोटेंशियल की वैल्यू कांस्टेंट होती है। यानी कि अभी हम पढ़ रहे हैं सीरीज कॉम्बिनेशन, तो सीरीज कॉम्बिनेशन में क्या कांस्टेंट हो जाएगा, चार्ज। तो यहाँ पे चार्ज हो गया constant. So as we know that here V net is equals to, बताओ जो, जो टोटल पोटेंशियल है वो कितना हो सकता है। हम जानते हैं V one, V two, V three, अगर हम तीनों को ऐड करते हैं तो नेट पोटेंशियल के बराबर ही आएगा, जाहिर सी बात है। यानी कि V one plus V two plus V three, ये हो गया हमारा टोटल पोटेंशियल। इसको हमने मान लिया इक्वेशन वन। ओके, एंड यहां से लिख सकते हो as we know that, as we know that, as we know that V one is equal to क्या मिल जाएगा, आपने पढ़ा है Q, Q is equal to क्या होता है, सी वी। ओके, तो यहाँ से V is equal to क्या हो जाएगा, Q upon C। तो वैसे ही यहाँ पे लिख सकते हो V is equal to Q upon C one, sorry C। वैसे ही V one is equals to Q upon C one. वैसे ही यहाँ पर अगर देखें तो V three is equals to मिल जाएगा, इसको रब करते हैं, V three is equals to मिल जाएगा Q अपॉन सी थ्री या V two is equals to मिल जाएगा Q upon C two. Okay, so on putting these values in first equation we will get, इन तीनों वैल्यूज को पहले इक्वेशन पुट कर दो तो हमें मिल जाएगा on putting the above values, the above values in first equation, देखो क्या मिलेगा हमें, वी नेट के जगह मिल जाएगा Q upon C is equals to Q one upon C one, okay sorry सभी में चार्ज कांस्टेंट है, plus Q upon C two plus Q upon C three. और यहाँ पर हम देख रहे हैं कि चार्ज कांस्टेंट है तो चार्ज को हम कॉमन यहाँ पे ले सकते हैं, क्यू को कॉमन ले लिया तो one upon C one plus one upon C two plus one upon C three मिल गया। ओके, चार्ज से चार्ज हो गया कैंसिल और आपको मिल गया one upon C is equals to one upon C one plus one upon C two plus one upon C three. ये मिला total capacitance in series combination. तो यहाँ पे हमें मिल गया टोटल capacitance का value one upon C is equals to one upon C one plus one upon C two plus one upon C three. So in the case of parallel combination of capacitors, हम जानते हैं कि जितने भी capacitors होंगे उन सभी capacitors को पैरेलल कॉम्बिनेशन में रखा जाएगा। जैसे सपोज कर लो कि यहाँ पे हमारा पहला कैपेसिटर है जिसका capacitance सी वन है, ओके, यहाँ पर हमने दूसरा कैपेसिटर ले लिया, इसका capacitance सी टू सपोज कर लेते हैं, सी टू हो गया। और थर्ड कैपेसिटर हमने यहाँ पर ले लिया जिसका capacitance हम सी थ्री मान लेते हैं, ठीक है, इसका capacitance सी थ्री मान लिया। इन तीनों capacitors को जब हम पैरेलल कॉम्बिनेशन में रखेंगे, मीन्स कुछ ऐसा अटैच करेंगे कि सभी का एंडिंग पॉइंट एक ही जगह पर होगा। देखो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि पहले कैपेसिटर में, दूसरे कैपेसिटर में और तीसरे कैपेसिटर में, तीनों कैपेसिटर का एंडिंग पॉइंट देख रहे हैं यहाँ पे ए एंड बी, देखिए एक्यूरेट एक ही जगह पे आ रहा है। इस कॉम्बिनेशन में जब हम पोटेंशियल अप्लाई करेंगे, यानी कि कह सकते हैं जब इसको हम बैटरी के साथ कनेक्ट करेंगे या किसी भी सोर्स ऑफ इलेक्ट्रिसिटी के साथ कनेक्ट करते हैं और जैसे ही स्विच ऑन करेंगे स्विच को, तो जितने भी capacitors हैं सारे कैपेसिटर को इक्वल अमाउंट में पोटेंशियल मिलेगा। इसके पहले सीरीज कॉम्बिनेशन में हमने पढ़ा कि सभी में चार्ज इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड होगा और इस कॉम्बिनेशन में, पैरेलल कॉम्बिनेशन में सभी में पोटेंशियल इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड होगा, यानी कि कह सकते हो कि सभी में पोटेंशियल का वैल्यू कांस्टेंट होगा। तो यहाँ पर क्या कांस्टेंट हमें मिल गया, वी कांस्टेंट मिल गया। बस आपको इतना पता होना चाहिए कि क्या कांस्टेंट होगा, क्योंकि एक जब या तो पोटेंशियल कैपेसिटी कांस्टेंट होगा या फिर चार्ज कांस्टेंट होगा, और जो भी कांस्टेंट होगा तो उसके अलावा जो सेकंड थिंग होगा वो कांस्टेंट नहीं होगा। यानी कि यहाँ पर हम देख रहे हैं कि सपोज कर लो Q1 चार्ज अगर इसमें स्टोर होगा तो इसमें Q2 होगा और इसमें Q3 होगा। और हम जानते हैं कि जो नेट चार्ज होगा, नेट चार्ज कह सकते हो इन तीनों चार्जेस के सम के बराबर होगा, क्योंकि नेट करंट जो होता है, अगर हम नेट करंट की बात करें तो नेट करंट क्या होगा, सारे के सारे करंट के सम के बराबर होगा। वैसे ही जो नेट चार्ज होगा, नेट चार्ज भी टोटल चार्ज के बराबर होगा, क्योंकि चार्ज एडिटिव नेचर शो करता है। तो इस कंडीशन में देखोगे here Q is equals to, यानी कि total charge will be equals to Q one plus Q two plus Q three. इसको मान लिया पहला equation. Okay, as we know that, as we know that Q is equals to होता है सी वी। ओके, तो Q नेट का वैल्यू हम लिख सकते हैं Q is equals to C V मिल गया। वैसे ही Q1 is equals to क्या मिल जाएगा, C one V, Q two is equals to C two V और Q three is equals to C three V. यहाँ पे हर जगह पोटेंशियल हमने कांस्टेंट लिया क्योंकि पोटेंशियल का वैल्यू सभी में क्या है, सिमिलर है या सेम है कह सकते हैं। तो इन तीनों वैल्यूज को पहले इक्वेशन में पुट कर दो। तो on putting, on putting the above values, the above values in first equation we get, देखो क्या मिल जाएगा हमें, हमें मिल जाएगा Q नेट के जगह पे लिख सकते हो सी वी, तो आप मिला C V will be equals to C one V plus C two V plus C three V. Okay, सभी में हम देख रहे हैं कि पोटेंशियल कांस्टेंट है, यानी कि मिल जाएगा C V is equals to V को कॉमन ले लिया, C one plus C two plus C three, V is cancel by V and we will get net capacitance will be equals to one up, uh, sorry, C one plus C two plus C three. इन दोनों डेरिवेशन को करने के बाद हमें क्लियर हो चुका है कि रेजिस्टेंस के जस्ट अपोजिट वर्क कर रहा है, यानी कि रेजिस्टेंस के पैरेलल कॉम्बिनेशन में हमें मिला था one upon R is equals to one upon R one plus one upon R two S one, लेकिन कैपेसिटर के सीरीज कॉम्बिनेशन में हमें ये वैल्यू मिल रहा है one upon C is equals to one upon C one plus one upon C two. और, अ, रेजिस्टेंस के सीरीज कॉम्बिनेशन में हमें मिला था R net is equals to R one plus R two plus R three S one, और यहाँ पे हमें पैरेलल कॉम्बिनेशन ऑफ कैपेसिटर में मिल रहा है C one plus C two plus C three S one.